To all of you. तो स्टार्ट करते हैं हम आज के सेशन को कुछ नए क्वेश्चन से। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आप लोगों से आप लोगों का हालचाल पूछना चाहती हूँ कि आप लोग कैसे हो, ठीक है, और आप लोगों का स्टडी कैसा चल रहा है, ठीक है। सभी को कमेंट बॉक्स में लिख बताना है कि आप लोग कैसे हो और स्टडी कैसा चल रहा है। I wish आप सभी की स्टडी बहुत अच्छी चल रही होगी, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हम आज के सेशन को क्वेश्चन नंबर वन से, ठीक है। आज के क्वेश्चन में भी कुछ रिपीटेड क्वेश्चंस भी दिखने को मिलेंगे और कुछ नए क्वेश्चंस भी देखने को मिलेंगे, ठीक है। रिपीटेड क्वेश्चन इसलिए रहता है क्योंकि आप लोगों का रिवीजन होता रहे साथ में, ठीक, ताकि आप लोग पिछला वाला बात भूलो ना। तो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं हमारा फर्स्ट।
तो क्लास को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, यदि आप लोग हमारे चैनल पे नए हो, पहली बार हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को हिट कीजिए। चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं।
गाइस, जो हमारा अगला प्रश्न है वो क्या बोल रहा है, अंध आशय यानी ब्लाइंड सैक की बात कर रहा है। ब्लाइंड सैक शरीर रचना पाई जाती है। ब्लाइंड सैक किसके शरीर की रचना है, ठीक है, किसके शरीर की रचना में पाई जाती है, क्या, ब्लाइंड सैक। सबसे पहले बताते हैं कि ब्लाइंड सैक होता क्या है, ठीक है। ये होता क्या है, ये एक, ये ऐसे एनिमल में होता है जिनके पास सिंगल ओपनिंग होता है। क्या होता है, सिंगल ओपनिंग होता है, ठीक है, सिंगल ओपनिंग होता है। और वही ओपनिंग एक्ट किसकी तरह करता है, माउथ की तरह भी करता है, यानी खाना भी खाना है उसी सिंगल ओपनिंग से, और एनस की तरह वर्क भी कर, एनस की तरह वर्क भी करता है कि जो वेस्ट मटेरियल बॉडी से बाहर जाएंगे वो उसी सिंगल ओपनिंग के थ्रू जाएंगे, ठीक है। तो क्या करता है, माउथ की तरह एक्ट भी करता है और एनस की तरह एक्ट भी करता है एक सिंगल ओपनिंग। ऐसे जो, ऐसे जो सिंगल ओपनिंग पाए जाते हैं जिस एनिमल में, उसी को हम, उसके बॉडी का एक नाम होता है जिसे हम ब्लाइंड सैक बोलते हैं, ठीक है ना। तो वही पूछ रहा है कि ब्लाइंड सैक किस में पाई जाती है, किसके शरीर की रचना में पाई जाती है, ठीक है। क्या वो एनालिडा एंड कॉर्डेटा में पाई जाती है, या फिर एस्के हेलमेंथस में पाई जाती है, या फिर आर्थ्रोपोडा में पाई जाती है, या फिर सिलेंट्रेटा में पाई जाती है। क्या सिलेंट्रेटा में पाई जाती है? तो इस क्वेश्चन का आंसर जिसको उसको पता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख दो कि ये किस में पाई जाती है। ये सिलेंट्रेटा में पाई जाती है। किस में पाई जाती है? सिलेंट्रेटा में पाई जाती है। ओके, यहाँ पे सिलेंट्रेटा का स्पेलिंग गलत लिखा हुआ है, इसको सही कर लो। C O L sorry C O E L E N T E R A T S होता है, ठीक है। सिलेंट्रेट्स होता है या फिर सिलेंट्रेटा हिंदी में बोलते हैं। ओके, ये स्पेलिंग मिस्टेक है। चलिए इसी के साथ हम अगले प्रश्न की तरफ मूव करते हैं। अगला प्रश्न क्या बोल रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, वेनस की फूल की टोकरी किसका साधारण नेम है? यानी क्या पूछ रहा है आपसे कि वेनस फ्लावर बास्केट किसको बोलते हैं, किसका कॉमन नेम है? क्या वो क्या वो साइकन में पाई जाती है या फिर यूप्लेक्टेला में पाई जाती है या फिर यूस्पॉर्जिया में पाई जाती है, सॉरी पाई नहीं जाती है, या फिर कॉमन नेम है, या फिर ल्यूकोसोमीनिया का कॉमन नेम क्या है? वेनस फ्लावर बास्केट। क्या है? वेनस फ्लावर बास्केट किसका कॉमन नेम है? तो ये किसका कॉमन नेम है? ये यूप्लेक्टेला का कॉमन नेम है। किसका है? यूप्लेक्टेला का कॉमन नेम है। ओके, यहाँ स्पेलिंग आप सही कर लो, इस यहाँ पे भी स्पेलिंग मिस्टेक है, ये होता है स्पेलिंग, ठीक है, यूप्लेक्टेला का, ठीक है। इसी, इसी का कॉमन नेम क्या है? वेनस फ्लावर बास्केट। क्या है? Venus flower basket. Okay, ये किस फाइलम का है? ये पोरीफेरा फाइलम का है। किस फाइलम का है? पोरीफेरा फाइलम का है। ओके, चलो इसी के साथ हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है गाइस? कॉलर कोशिकाएं पाई जाती हैं। कॉलर कोशिकाएं यानी collar cells are found in. Collar cells किस में पाई जाती है? क्या वह स्पॉन्जेज में पाई जाती है, हाइड्रा में पाई जाती है, या सैंडवॉर्म में पाई जाती है, या स्टारफिश में पाई जाती है? जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर जिसको इसको पता है आप कमेंट बॉक्स में लिख दो। तो बच्चों जो कॉलर बोन कॉलर सेल्स होती हैं वो किस में पाई जाती हैं? वो स्पॉन्जेज में पाई जाती हैं। किस में पाई जाती हैं? वो स्पॉन्जेज में पाई जाती हैं। ओके, तो the right answer is option A. Option A जो है वो सही उत्तर है इस प्रश्न का। ठीक है, किसमें पाई जाती है? स्पॉन्जेज में पाई जाती है। ठीक है, चलो इसी के साथ हम अगले प्रश्न की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है? दस कोशिका यानी नेमेटोसिस्ट है एक, नोमेटोसिस्ट क्या है? क्या वो एक ऑर्गन है यानी अंग है, या कोशिका है यानी सेल है, या फिर कोशिका का समूह है, या फिर कोशिका का भाग भाग है। ठीक है, क्या है? भाग है यानी पार्ट है। तो जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर दे दो कि क्या है निमेटोसिस्ट क्या है। तो निमेटोसिस्ट जो है ना वो पार्ट ऑफ the cell है। क्या है? पार्ट ऑफ the cell है यानी कोशिका का भाग है। ठीक है, कोशिका का क्या है? भाग है, कोशिका का पार्ट है। ठीक है, निमेटोसिस्ट क्या है? कोशिका का पार्ट है। इसी के साथ हम अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या बोल रहा है? अगला प्रश्न क्या बोल रहा है? लड़ाई का पुर्तगाली जहाज कहलाता है, यानी क्या बोल रहा है?
पुर्तगाली लड़ाई का पुर्तगाली जहाज़ किसे कह, किसे कहते हैं? ठीक है, क्या वो फाइसेलिया को कहते हैं या फिर पेंट्यूला को कहते हैं या फिर ओबेलिया को कहते हैं या फिर कोरल को कहते हैं? तो ये फाइशेलिया को कहते हैं। किसको कहते हैं? फाइशेलिया को कहते हैं। तो option A is correct, option A is correct. Okay,
अगला प्रश्न है आपका, मिट्टी के तेल का उपयोग ईंधन के रूप में किया जाता है क्योंकि मिट्टी का जो तेल है वो ईंधन के रूप में क्यों प्रयोग किया जाता है, बताइए। क्योंकि वो कम वाष्पशील है या अधिक वाष्पशील है या सस्ता है या बहुतायत में उपलब्ध है, बताइए। मिट्टी का तेल जो है वो हम लोग ईंधन के रूप में उपयोग करते हैं, क्यों करते हैं? कम वाष्पशील है, अधिक वाष्पशील है, सस्ता है या बहुता बहुतायत उपलब्ध है। तो ये क्या हो जाएगा आपका, अधिक वाष्पशील होता है मिट्टी का तेल आपका, ठीक है। अधिक क्या होता है, वाष्पशील होता है मिट्टी का तेल आपका, इसीलिए इसका हम लोग उपयोग ईंधन के रूप में करते हैं। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है आपका, निम्न में से किसे कोलतार से उत्पादित किया जाता है? आपको बताना है कि कोलतार से जो है ये किस मतलब किसका उत्पादन किया जाता है, संश्लेषित रंग का, दवाइयों का, इत्र का या ये सभी। किसका उपयोग कोलतार से किया जाता है बताइए। निम्न में से किसे कोलतार से उत्पादित किया जाता है बताइए फटाफट से, जल्दी जल्दी आंसर कीजिए बच्चों, ये सब तो बेसिक क्वेश्चन है, सबको बताना चाहिए। तो क्या जगह इनमें से सभी, ठीक है, इनमें से सभी क्या होगा, कोलतार से उत्पादन किया जाता है, सबका किया जाता है, संश्लेषित रंग का भी, दवाई का भी, इत्र का भी, यानी कि सिंथेटिक डेज, मेडिसिन्स या परफ्यूम, ऑल ऑफ these, ठीक है, ऑल ऑफ these जो होगा इसमें सबका जो है ये किया जाता है उत्पादन, ठीक है। अब बोल रहा है वस्तु का बड़ा आभासी प्रतिबिंब किसके द्वारा प्राप्त किया जाता है? वस्तु का जो है आभासी मतलब बड़ा और आभासी प्रतिबिंब किसके द्वारा प्रयोग किया जाता है? उत्तल लेंस, अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण या समतल दर्पण, बताइए किसका, अवतल लेंस का या अवतल दर्पण का या उत्तल दर्पण या समतल दर्पण। समतल दर्पण यानी कि प्लेन मिरर, वो तो सेम ही बनाएगा, ठीक है, और लेंस, और ये आपका अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण बताना है। फटाफट से बताइए कि आभासी और बड़ा प्रतिबिंब किसके द्वारा हम लोग प्राप्त करते हैं? तो ये हमारा अवतल दर्पण।
ये किसके द्वारा प्राप्त किया जाता है? आपका अवतल दर्पण के द्वारा प्रतिबिंब को प्राप्त किया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका, परमाणु क्रमांक पंद्रह वाले तत्व के बाह्य कक्ष में इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होगी? बताइए। परमाणु क्रमांक पंद्रह वाले तत्व के बाह्य कक्ष में इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होगी? फटाफट से बताइए, जल्दी से बताइए बच्चों क्या होगा। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर बताइए फटाफट से सब कोई। देखिए इसमें पहले हम लोग निकालते कैसे, क्या बोला कि परमाणु क्रमांक पंद्रह वाले तत्व के बाह्य कक्ष में इलेक्ट्रॉन की संख्या, ठीक है। तो परमाणु क्रमांक पंद्रह किसका होता है? फास्फोरस का होता है, ठीक है, फास्फोरस का होता है। और के एल एम ये सेल बनता है, ठीक है। और पाँच का कैसे बनता है? पंद्रह का बनाएंगे, दो आठ और पाँच, तो बाहरी में निकालना है क्योंकि दो आठ आठ अठारह का बनता है सेल, तो यहाँ पर पाँच बना, ठीक है। तो लास्ट में कितना बचा? पाँच बचा। That means आपका ऑप्शन नंबर सी जो वो बिल्कुल सही है, ठीक है, बिल्कुल सही है। अगर वही हम इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो ये आपका दूसरा बनेगा, नियॉन, नियॉन तक लेंगे, उसके बाद थ्री एस टू और फिर थ्री पी थ्री बनेगा, ठीक है। ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में ऐसे बनेगा। अगर कॉन्फ़िगरेशन का सोच के मत लगा दीजिएगा थ्री, क्योंकि हमको यहाँ पे बाह्य कक्ष में इलेक्ट्रॉन की संख्या पूछी है, ठीक है। तो कक्ष निकालना, कॉन्फ़िगरेशन नहीं निकालना, ठीक है। आउटर मोस्ट सेल पूछा है तो सेल में पाँच इलेक्ट्रॉन होगा, लेकिन अगर हमारा ये पूछेगा कॉन्फ़िगरेशन के अकॉर्डिंग तो वो थ्री होगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आपका, अगला प्रश्न है आपका, एक यौगिक का मूलानुपाती सूत्र थ्री एच टू ओ है, इसका अणुभार एक सौ अस्सी है, तो इस यौगिक का अणुसूत्र क्या होगा? ठीक है, अणुसूत्र क्या होगा वो निकालना है। तो सबसे पहले आपको क्या फॉर्मूला पता होना चाहिए, ठीक है। अणुसूत्र बराबर क्या होता है, अणु अथी क्या होता है, मूलानुपाती, मूलानुपाती सूत्र, ठीक है, मूलानुपाती सूत्र होता है, और उसका क्या होता है, हम लोग पावर में एन लेते हैं, ठीक है, सॉरी नीचे जो है एन से गुना करते हैं, तो एन बराबर क्या हो गया आपका, क्योंकि यौगिक का अणुसूत्र निकालना है, तो एन बराबर क्या हो जाएगा आपका, अणुभार और अपॉन में मूलानुपाती सूत्र भार, ठीक है, और क्या हो जाएगा, मूलानु, मूलानुपाती सूत्र, ओके। तो अणुभार कितना आपका 180 है और मूलानुपाती सूत्र वो कितना दिया हुआ आपका बताइए, सी एच टू ओ को जब इसका मूलानुपाती निकालिएगा, इसका जो मूलानुपाती निकालिएगा वो कितना हो जाएगा आपका थर्टी आएगा, ठीक है। इसका सी एच टू ओ का निकालिएगा तो वो आपका थर्टी आएगा, निकाल कर देख लीजिएगा, ठीक है। ये होमवर्क आपके लिए रहा कि आप निकाल के देखेंगे, ठीक है। इसको कटाइएगा तीन छः के अठारह, एन बराबर कितना आया, एन बराबर सिक्स आया। तो हमसे अब पूछा है क्या कि इस यौगिक का अणुसूत्र क्या होगा, तो अणुसूत्र बराबर क्या करते हैं, सी एच टू ओ है, इसको होल सिक्स करेंगे क्योंकि एन बराबर मेरा सिक्स आया है। इसको जब फिर सबके साथ लगाइएगा तो हो जाएगा C six H twelve O six, ठीक है। तो हमारा अनुसूत्र मिल गया, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका सी, ठीक है। C six H twelve O six जो है ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। ठीक है बच्चों, चलिए तो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न के साथ। अगला प्रश्न है आपका, पचास किग्रा की एक क्रेन छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा की वेग से पचास मीटर त्रिज्या से मुड़ती है, तो अभिकेंद्रीय बल क्या होगा वो बताना है आपको। क्या बताना है, अभिकेंद्रीय बल क्या होगा वो बताना है। पंद्रह सौ न्यूटन, एक हज़ार न्यूटन, सात सौ पचास न्यूटन या पाँच सौ न्यूटन। बताइए फटाफट से। सभी बोल रहा है कि पचास किलोग्राम एक क्रेन ऑफ थर्टी सिक्स किलोमीटर, अरे यार इंग्लिश में थोड़ा उल्टा पुल्टा हो गया, ठीक है। तो इसमें क्या पढ़ना मतलब कि क्या होगा, पाँच सौ किलोग्राम के क्रेन है जिसको कि तीन सौ साठ किलोमीटर प्रति घंटा के वेग से पचास मीटर की त्रिज्या से मुड़ती है, तो अभिकेंद्रीय बल क्या होगा वो निकालना है। अभिकेंद्रीय बल का फॉर्मूला था एफ बराबर एम we square upon में आर, ठीक है। एम कितना पाँच सौ और we square that means वो क्या आपका, ये आपका हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है। We square आपका हंड्रेड हो जाएगा और आर कितना आपका दिया हुआ है फिफ्टी, ठीक है। तो इसको जब कटाइएगा तो ये आपका कट जाएगा दस बार में, it means आपका वन हज़ार, one thousand newton, one thousand newton जो ये आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है आपका, एसआई पद्धति में पृष्ठीय तनाव क्या होगा। आपको बताना कि पृष्ठीय तनाव का एसआई यूनिट क्या होगा वो बताना है। एसआई यूनिट ऑफ मतलब कि पृष्ठीय तनाव यानी कि उसका सरफेस टेंशन का जो एसआई यूनिट है वो क्या होगा वो बताना है आपको। बताइए फटाफट से एसआई यूनिट क्या होगा। पहला तो आपका है क्या, newton, newton per metre, newton metre square और डाइन सेंटीमीटर और फिर डाइन सेंटीमीटर स्क्वायर। बताइए चारों में से क्या होगा एसआई यूनिट में पृष्ठीय तनाव।
एसआई यूनिट में पृष्ठीय तनाव क्या होगा? तो ये आपका हो जाएगा न्यूटन मीटर, ठीक है। न्यूटन मीटर जो है एसआई यूनिट होता है पृष्ठीय तनाव यानी सरफेस टेंशन का। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न के साथ। अगला प्रश्न आपका, प्रकाश की किरण की तरंग दैर्ध्य कितना है? तरंग दैर्ध्य आपका कितना है? Zero point zero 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 six metre, ठीक है। यह किसके बराबर होगा? जीरो पॉइंट सिक्स माइक्रो के या जीरो सिक्स माइक्रोन के या सिक्सटी माइक्रोन के या छः सौ माइक्रोन के? बताइए फटाफट से क्या हो जाएगा इसका आंसर आपका। तो ये मीटर है, इसको हमको माइक्रोन में बदलना है, तो क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ देखते हैं कि शून्य कितना है, एक दो तीन चार और ये किए अंक पाँच, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, six into ten power minus five करते हैं, फिर इसको करेंगे six into ten power minus four. Minus four जो होता है वो माइक्रोन होता है, ठीक है। माइनस फोर को हम लोग माइक्रोन बोलते हैं, that means क्या हो जाएगा, सिक्सटी माइक्रोन। आंसर जो हो जाएगा, answer will be sixty micron, ठीक है। आंसर जो होगा वो सिक्सटी माइक्रोन होगा आपका, ठीक है। इस तरह आप इसको कर सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न है आपका, न्यूट्रॉन की खोज किसने की है बताइए। न्यूट्रॉन की खोज किसने की है ये आप बताएंगे। यहाँ पर अभी इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, एटम, मोल, ये सब का खोज कौन किया है? रेडियो एक्टिविटी, रेडियो एक्टिविटी, इस पांचों का खोज आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा क्लास के बाद। ओके, इस पांचों का खोज किसने किया है ये कमेंट बॉक्स में बताइएगा क्लास के बाद, because हम बहुत बार बता चुके हैं, ठीक है। तो न्यूट्रॉन की खोज किसने की है बताइए फटाफट से। तो सबको पता है किसने किया है, जेम्स चैडविक में, ठीक है। जेम्स चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज की है, ठीक है। और ये पांचों आपको कमेंट में बताना है क्लास के बाद, सबको बताना है, हम चेक करेंगे, जिसका नहीं मिलेगा फिर पूछते हैं अगले दिन क्लास में। अगला प्रश्न है आपका, दूरदृष्टि को दूर करने के लिए उपयोग में लाते हैं। दूरदृष्टि को दूर करने के लिए उपयोग में क्या लाते हैं वो बताना है। निकट दृष्टि दोष के लिए, और फिर आपका, और आपका होता है एस्टिग्मेटिज्म के लिए, एस्टिग्मेटिज्म के लिए, फिर आपका एक होता है प्रेस बायोपिया, प्रेस बायोपिया। इन तीनों के लिए कौन से लेंस का उपयोग करते हैं वो बताना है आपको। सबसे पहले तो दूर दृष्टि को दूर करने के लिए हम लोग उत्तल लेंस का उपयोग करते हैं, ठीक है, उत्तल लेंस का। तो अब निकट के लिए क्या हो जाएगा आपका, ये आपका हो जाएगा अवतल लेंस, ठीक है, क्या हो जाएगा, अवतल लेंस का हो जाएगा। और प्रेस बायोपिया के लिए हम लोग किसका करते हैं, बाईफोकल लेंथ का, ठीक है, बाईफोकल लेंस का प्रयोग करते हैं। और फिर आपका एस्टिग्मेटिज्म, एस्टिग्मेटिज्म के लिए हम लोग किसका प्रयोग करते हैं? सिलेंड्रिकल लेंस का, ठीक है, सिलेंड्रिकल लेंस का प्रयोग करते हैं एस्टिग्मेटिज्म के लिए। ये पांचों नोट कर लीजिएगा एक जगह, क्योंकि कोई ना कोई हर बार एग्जाम में आपसे पूछ लिया जाता है। अगला प्रश्न है आपका, क्रिस्टलीय ठोस क्या है? आपको बताना कि क्रिस्टलीय ठोस क्या है। प्लास्टिक, रबर, शक्कर या शर्करा या कांच। ये आप लोग अलेवेंथ क्लास के केमिस्ट्री बुक के चैप्टर नंबर वन में पढ़ेंगे क्रिस्टलीय ठोस क्या है। ग्लास, प्लास्टिक, रबर या शुगर। तो ये क्या होता है आपका? कांच। वेरी गुड, जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर ए कर रहे हैं वो बिल्कुल सही है। कांच जो होता है वो आपका क्रिस्टलीय ठोस होता है, ठीक है, कांच। अगला प्रश्न है आपका, साबुन के एक बुलबुले को ऋण आवेश दिया जाता है। साबुन के बुलबुले को एक ऋण आवेश दिया जाता है तो उसकी त्रिज्या क्या होगी, ये बताना है आपको। बताइए उसकी त्रिज्या क्या होगी? कम होती है, बढ़ जाती है और परिवर्तित रहती है, कुछ भी नहीं। तो इसमें क्या होगा कि ऋण आवेश दिया जाता है या पॉजिटिव आवेश दिया जाए या निगेटिव आवेश दिया, तो हम तय नहीं कर सकते ना उसकी त्रिज्या क्या होगी, बढ़ेगी या घटेगी, ठीक है। तो उसको हम नहीं कुछ भी नहीं कह सकते कि उस तय नहीं कर सकते कि वो घटेगा या बढ़ेगा, ठीक है। उसकी त्रिज्या ऋण आवेश और उस पर मतलब कि निर्भर नहीं करता है। अगला प्रश्न है आपका, zero point zero zero six mole N A C L की एक सौ मिलियन सौ मिली विलियन में मोलरता होगी। आपको मोलरता बताना है क्या होगा। मोलरता यानी कि एम बराबर होता है एन अपॉन में भी, ठीक है, भी किसमें, लीटर में। और आपको बताना है कि विलयन की मोलरता क्या होगी। तो एन, एन क्या है आपका, ये मोल दिया हुआ एन को हम लोग मोल को एन से दर्शाते हैं, that mean zero point zero zero six upon में वॉल्यूम कितना है, सौ मिलीलीटर है, तो इसको लीटर में चेंज करेंगे तो ये जीरो पॉइंट वन लीटर होगा, ठीक है। एक ज़ीरो और एक ज़ीरो यहाँ से कैंसिल हो जाएगा तो ज़ीरो क्या हो जाएगा, यहाँ आ जाएगा आपका, ठीक है। तो आपका क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट जीरो सिक्स जो है इसकी मोलरता हो जाएगी, ठीक है। जीरो पॉइंट जीरो सिक्स जो है इसकी मोलरता हो जाएगी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है आप लोगों का। ओके, चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपका, एक मनुष्य 990 मीटर दूर स्थित सिटी की ध्वनि सुनकर अपनी घड़ी मिलाता है, ठीक है। 990 की मीटर की दूरी पर है, डिस्टेंस कितना है, 990 मीटर है। और जब वो ध्वनि सुनता है वहाँ से तो अपने घड़ी को मिलाता है, तो उसकी घड़ी में कितना दोष रहेगा, और ध्वनि का डी बराबर इतना, वेलोसिटी बराबर कितना है, 330 मीटर पर सेकेंड ध्वनि की वेग है। आपको घड़ी में कितनी त्रुटि होगी वो बताना है।
तो इसके लिए फॉर्मूला होता है टी बराबर डी बाई भी, यानी कि डिस्टेंस अपॉन में समय बराबर होता है दूरी बटे चाल, ठीक है। दूरी बटे चाल डेट मीन्स नौ सौ नब्बे मीटर दूरी है, चाल कितना है तीन सौ तीस मीटर है। इसको जब कटाइएगा तो ये कितना बार में टी बराबर हो जाएगा तीन सेकेंड। तीन सेकेंड कितना होगा ये, उसमें जो है तीन सेकेंड सुस्त होगा, ठीक है। तीन सेकेंड सुस्त जो होगा उसका घड़ी जो है तीन मिनट तीन सेकेंड स्लो होगी उसके ध्वनि से, क्योंकि वो उतने दूरी से सुन रहा है, ठीक है, इस कारण कि तीन सेकेंड सुस्त होगी। अगला प्रश्न है आपका, बॉयल का नियम क्या दर्शाता है? आपको बताना कि बॉयल का जो नियम है, बॉयल्स लॉ पढ़े होंगे एलेवेंथ क्लास में, वो क्या दर्शाता है? इसमें होता है ये गैस का नियम है, P one V one but equal to में पी टू we to, ठीक है। और भी जो होता है वन बाई पी के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, दैट मीन्स भी बराबर क्या होता है के अपॉन पी, ठीक है। के बराबर क्या हो जाएगा आपका पी और भी, ठीक है। के अपॉन पी के बराबर क्या हो जाएगा पी और के पी, ठीक है, पी भी हो जाएगा। और बॉयल्स नियम में क्या होता है, स्थिर ताप पर किसी गैस का निश्चित वो मात्रा का आयतन दाब जो है वो व्युत्क्रमानुपाती होता है। और इसका हम लोग अगर हम लोग ग्राफ से दर्शाएं तो इसका हाइपरबोला जो बनता है वो नीचे धीरे धीरे क्या होता है, टी कोष्ट जो है ये समतापी वक्र बनता है, ठीक है, समतापी वक्र बनता है इसका इधर से, और ये पी का ये भी का, ठीक है, और फिर ये हाइपरबोलिक वक्र बनता है, हाइपरबोलिक वक्र इसका बनता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपसे पूछा है कि इसमें नियत क्या रहता है, तो नियत क्या रहता है आपका पी और भी जो है ये नियत रहता है, यानी कि के के बराबर स्थिरांक होता है, यानी कि कांस्टेंट होता है, और पी और भी जो है ये इसमें क्या होता है, ये आपका स्थिरांक होता है पी भी। ओके, तो आज के लिए इतना ही, ठीक है बच्चों, बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए और कड़ी मेहनत करिए ताकि आपको इस बार सिलेक्शन मिल जाए आपके एग्ज़ाम में। That's all, bye bye.